एक बड़ा ही कमाल का जो है एक्सल में ऑप्शन होता है और वो ऑप्शन क्या है उसको देखेंगे उससे पहले यहां पर यह जनवरी 2024 की रिपोर्ट है और यह मेरे पास पड़ी हुई है जिसमें देख सकते हैं कि कीबोर्ड की कॉस्ट क्या यहां पर दी गई है यहां पर दे इक्वल्स टु लगाके सम का फॉंक्शन लगाएंगे और यहां से इसको एकसाद सेलेक कर लेंगे तो यह दी टू से लेके दी 5 तर ठीक है कौन सा सा अल इटरेस है यह बताओ तो रिलेटिव है कि मिंच्ट है कौन सा अल इटरेस है relative है कुछ भी fix नहीं होता है dollar नहीं लगा होता है तो ये क्या होता है relative होता है ठीक है तो ये हमने total भी कर लिया ठीक है अब total कर लिया तो क्या करना है तो total जैसे ही कर लेंगे तो यहाँ पर हमको report तयार करनी है तो हम क्या करते हैं न ये ये जो हिस्सा है इसको select कर लेते हैं और कहां से जाएंगे data tap पे जाएंगे अब report कैसा तयार करना report ये तयार करना है कि ये जो report है ये है January 2024 की तो February की या March की या April माई में कुछ इसमें दाम में changes होंगे तो जैसे जो vendor होते हैं उनको ये पता होता है दुकान वाले होते हैं उनको ये पता होता है कि कुछ दर-दर हो सकता है तो उसके अधार पर आप अपनी report डिजाइन कर सकते हैं तो ये data tap में जा कर what if analysis पे जाना ये what if analysis दिखाए दे रहा है और यहां पर आएटा दीटा को दिख रहा है फिर यहाँ पर एड करवाएंगे तो यहाँ पर लिख देंगे अब यहां पर न कुछ चेंजेस होंगै जैसे keyboard लगता है कि कुछ सस्ता हो जाएगा ऐसा हो सकता है ऐसा अनुमान के तोर पे बोला जाता है ठीक है तो ये और mouse भी कुछ सस्ता होगा तो mouse 170 का पढ़ेगा जो 200 का पढ़ रहा था बाकी माली ये monitor है और ये है तो जैसे cpu भी कुछ सस्ता होगा monitor की कीमत वही रहने देते हैं और cpu को यहाँ पे change करते है like 9000 कर देते है 9000 ठीक है और इसको भी add कर देते हैं तो ये हो गया दो चीज़े add हो गई ठीक है अब तीसरी चीज़ क्या है तो यहाँ पे march है तो m, ar करते हैं यहाँ पे एंटर करके इस तरीके से कर देते हैं तो आभ यह देखिए यहाँ पे keyboard दिया हुगा slash ठीक है तो फिर और सस्ता होगा यह यह हो जाएगाлас 250 का ठीक है माouse भी और सस्ता होगा यह बन जाएगा कितने का 150 का ठीक है और monitor भी सस्ता होगा तो यह monitor भी यहां पे change होगी तो यहां पर यह बन जाएगा 5000 का कितने का 5000 ठीक है और फिर यहां पर जब नीचे आएंगे तो यहां पर यह देखे CPU है तो CPU को same रहने देते हैं और इसको भी add करा देते हैं ठीक है अब April की बात करेंगे तो APR लिखा आमने और enter किया और enter करने के बाद यहां पेंटर किया तो यह इस तरीके से आया तो अभी keyboard हो गया यह तो keyboard अब इस वार कुछ महंगा होगा तो ठीक है तो यहां 400 कर देते हैं और mouse की कीमत यही रखते हैं फिर नीचे आते हैं तो monitor की कीमत भी यही रखते हैं और CPU की भी यही रखते हैं तो इस तरीके से अब यह जो है डीटेल हमारे पसे तैयार हो जाएगी अब फिर अगले मईने की बात आएगी Тамः की बात आएगी तो यह की बात हो जाएगी मोई in July कर देते हैं यहां अब यहां से OK करिए और यहां से तो यही सिनेरियो रहेगा तो OK कर देंगे OK करने पर आपको सभी रिपोर्ट्स दिखाई देंगी ठीक है यह जन्वरी वाली है यह फर्वरी मार्च अपरेल माई लेकिन इसका समरी कैसे दिखेगा तो यह समरी ऑप्षन दिया गया तो इस पे click करिएगा और आपको यह वाला यानि total सेलेक्ट रखना है अगर आप इसके लिए pivot table के report बनाना चाहते हैं तो यहां से जा सकते हैं फिलाल मैं reported design summary ही रखना है तो यहां से summary करेंगे तो ओके हो जाएगा लेगिन अगर आप pivot बनाना चाहते, यहां से ओके करेंगे, यह पाइबॉट बन भी जाएगा, दीख सकते हैं यह पाइबॉट यहां पर क्रिएट हो रहा है, लेकिन फिलहाल तो हमें summary ही create करनी है, तो summary क्रिएट करने के लिए इस पर click करके, और पहीर आपको वही चीज़ की यहां से जाकर के और यहाँ पर summary पर click कर देना है और यह ध्यान रखेगा कि यह last वाला cell selected रहे हमेशा आपको क्या देखना है कि यह last वाला ही selected रहना चाहिए यह वाला ठीक है तो यह देखिए D6 आ भी रहा है तो यहाँ से okay कर दीजेगा जब okay कीजेगा तो यह report अपने आप तयार हो के आपको मिल जाएगी देखिए यहाँ पर report भी generate हो गई यह पूरी जनवरी की अलग report है फरवरी की अलग report है March की अलग report है अप्रैल की अलग report है और माई की अलग report है यहां पर नंबर देना है और sINGLE person पर सेंटेज और टोटल कलेट करना बहुत आसान है जैसे तुम्हारा ही नाम लिग देते हैं आप प्रियांशु लिख देते हैं ठीक है तो यह हो गया प्रियांशु और उपर सब्जेक के नाम देए ही गए हैं देखी रहे हो ठीक है सिनेरियो मेनेज तो यह पांस सब्जेक्ट के मार्क्स आपके पास आ गया आप इनको टॉटल करना है जोड़ना है तो अपके करके जोड़ सकते हैं यानि यह आप ऐसा काम कर सकते हैं यह जोड़ेंगे घटाएंगे Excel में कोई भी काम करेंगे तो equal to लगा के ही करेंगे ठीक है अब मालो एक एक करके करोगे तो इसका select is क्या है 45 का देखो 45 का select is C है C का second C2 है यानि C2 तो आगर C2 लिखो फिर plus का निचान लगा फिर इसका क्या है D2 है फिर इसका क्या है E2 है फिर इसका क्या है F2 है फिर इसका क्या है G2 है यानि G2 तक हम आगए अब हमको यहाँ पर जोड़ना है तो जोडने वाले का तो select is रहेगा नहीं छोटे लेटर बड़े लेटर दोनुमें ही आप इसको लिख सकते हैं कोई जी करने एंटर करेंगे 365 हा रहा है लेकिन यही चीज़ आप manually ना करके formula ना लगा करके एक function है sum का is equal to sum लिखिए और sum लिख करके bracket को open कीजिए और यहाँ से यहाँ तक जब select कीजिएगा तो यहाँ पे जानते है क्या आएगा C2 colon G2 मने C2 से लेके G2 तक जो भी values है उनको जोड दीजिए चीक है तो अब जो है बंद करके एंटर करेंगे तब भी 365 अब हमको percentage इनका निकालना है तो percentage देखिए average अगर आप निकालते हैं तो वही सेम आपका percentage होता है लेकिन manually formula की मदब से कैसे निकालेंगे तो इकवल टू का शाइन लगाएंगे total को select करेंगे यह total है ना कितना marks आया है 365 कितने subject में पांच subject में तो 365 कहां पर है यह h2 cell address क्या है इसका h2 और h2 किस परकार का cell address है relative type का और इसको multiply कर दो चुकि percentage जब भी निकलेगा तो इसको हंडेट से multiply कर दिया हमने और divide किस से कर देंगे यह बताओ एक subject कितने number का है maximum कितने number 80 number का है ठीक है अगर माल लो 80 number का है तो फिर हमें यहां पर 80 से न डिवाइट करना पड़ेगा अगर एक subject 80 number का होगा तो इसको हम 80 से multiply करके और फिर तो पांस सब्जेक का कितना हुआ 400 हुआ ठीक है टोटल अगर एक subject 80 number का है तो पांस सब्जेक 400 number के हुए की नहीं असी असी जोड़ो गे तो 400 आ जाएगा तो अब देखो परसेंटेज आ गया यह 73 परसेंट आया देख रहे हो अब अगर मालो किसी subject में number बढ़ा हो जैसे मालो यह 45 यह कम हो गया था यहां पे 75 होना था तो परसेंटेज और टोटल अपने आप चेंज हो जाएगा से लेटरेस का यही फायदा है समझ में आई कि नहीं बात यह से लेटरेस का तुमारा total है यह total है चीक है total को multiply करना है total marks से यानी कुल मिलाकर maximum marks कितने हुए पांचो subject को मिलाकर उससे एक subject का maximum marks कितना है उससे multiply करेंगे तो एक subject में maximum marks अगर पाओगे तो 80 नंबर पाओगे टोटल मार्स से डिवाइड कर दोगे देखो एक तो जितना मार्स पाए हो सबको मिला करके उसको डिवाइड किस से करना है एक सब्जेक्ट के मार्स से मल्टिप्लाई करना यानि 80 से मल्टिप्लाई करना यागर तो 100 होता तो 100 से कर देते ठीक है अब total कितना होगा तो देखो जरा एक subject 80 marks का है ठीक है एक subject अगर 80 marks का है तो 5 subject कितने marks के होगी यहाँ 80 को 5 से multiply कर दो कितने हुए 400 हुए तो हमने इसे 400 से divide कर दिया है देखो यहाँ पर divide किया है तो इसी से आपका percentage आ गया है ठीक है clear ठीक है